हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप लोग? मैं Hardeep Singh from the Gati group of classes आप सभी का स्वागत करता हूं। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज इसे सब्सक्राइब करें और साथ में घंटी बजाना मत भूलिएगा ताकि हर वीडियो आपके पास पूरे टाइम पे पहुंचती रहे। तो चलिए आज का चैप्टर शुरू करते हैं। तो गाइज आज का हमारा जो चैप्टर है वो हमने लिया है प्लस टू fine arts की बुक, या फिर मान लो कि पेंटिंग आपका जो सब्जेक्ट है उसका सबसे पहला चैप्टर जो इंट्रोडक्टरी चैप्टर है Pala and Jain school of art, उसके बारे में आज हम पढ़ेंगे। पहले बेटा इसमें INTRODUCTION TO MINIATURE PAINTING वो हम पढ़ेंगे, पाल स्कूल के बारे में पढ़ेंगे और JAIN SCHOOL OF ART के बारे में पढ़ेंगे और साथ ही में हम SCHOOLS OF CENTRAL INDIA जो है उनके बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम जो आज शुरू कर रहे हैं अभी वो इंट्रोडक्टरी पार्ट है, INTRODUCTION TO MINIATURE PAINTING। तो बेटा सबसे पहले हमें MINIATURE PAINTING के बारे में पता होना चाहिए, क्योंकि आपका प्लस टू का पूरे का पूरा जो सिलेबस है वो MINIATURE PAINTING के ऊपर ही बेस्ड है। तो सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि MINIATURE PAINTING है क्या। तो हम अगर इस क्वेश्चन का आंसर दें तो सबसे पहले बेटा MINIATURE PAINTING जो है वो साइज में बहुत ही ज्यादा स्मॉल होती है, बहुत ही ज्यादा क्या मतलब स्मॉल पेंटिंग्स होती हैं। दूसरा उसमें एवरी माइन्यूट डिटेल्स, छोटी छोटी जो डिटेल्स है, जैसे कि अ-, अकेले अकेले बाल की भी पूरी डिटेल बनाई जाती है, आईज के ऊपर जो हमारी आई लैशेज हैं उनकी डिटेल बनाई जाती है। और ये किसी भी मीडियम में, वाटर कलर में किया जा सकता है, अर्थन कलर में किया जा सकता है, प्योर पिगमेंट्स में किया जा सकता है, ठीक है ना। आजकल तो जो आर्टिस्ट है वो डिफरेंट डिफरेंट कलर्स में इसके एक्सपेरिमेंट्स कर रहे हैं और किसी भी सरफेस पे किया जा सकता है, वॉल पे किया जा सकता है, हैंडमेड पेपर पे किया जा सकता है, जैसे कि पहले ताड़पत्र पे किया जाता था उस पे भी किया जा सकता है। तो अगर हम इसकी पूरी डेफिनेशन देखें तो वो हमारी बनती है the painting which are smaller in size but having every minute details done in any medium and on any surface is called a miniature painting. उसको हम MINIATURE PAINTING बोलते हैं। तो इसके बारे में आगे हम डिटेल में पढ़ेंगे। सबसे पहले बेटा सरफेस देखेंगे कि पुराने टाइम में जब MINIATURE PAINTING हुआ करती थी तो कौन सी सरफेस यूज की जाती थी। सबसे पहले पाम लीफ, जो कि ताड़पत्र या भोजपत्र भी उनको बोला जाता है। उसके बाद क्लॉथ के ऊपर भी की जा सकती है। उसके बाद बेटा लेदर या फिर आइवरी, इसके ऊपर भी जो पेंटिंग है वो की जा सकती है। आइवरी मीन्स हाथी दांत के ऊपर भी की जाती थी। और इसके अलावा बेटा जो आजकल भी की जाती है, मतलब कि हैंडमेड पेपर्स भी यूज होते हैं, पहले भी हैंडमेड पेपर्स बनाए जाते थे। जैसे कि MINIATURE PAINTING को करने के लिए एक स्पेशल पेपर बनाने की टेक्निक है जिसको हम बोलते हैं वसली।
ठीक है ना, ऐसे बनाई जाती थी। लेकिन हम उसके बारे में अभी डिटेल में नहीं पढ़ेंगे क्योंकि वो हमारे प्लस टू के सिलेबस में जो है वो इंक्लूड नहीं है। तो बेटा आगे का जो है उसमें टेक्निक पढ़ते हैं, टेक्निक फॉर MINIATURE PAINTING, कौन सी टेक्निक के साथ ये की जाती थी। बेटा मोस्टली जितनी भी पेंटिंग्स अभी तक हुई हैं वो ज्यादा से ज्यादा जो है टेम्परा टेक्निक में की जाती हैं, जिसमें एक पहले सिंगल कलर की सरफेस जो है वो आप एक चूने से भी लगा सकते हो, है ना, जो व्हाइट कलर का चूना होता है, जो सफेदी भी बोलते हैं हम उसको, तो उसके साथ भी लगा सकते हो। कोई एक सिंगल कलर भी पेपर के ऊपर पहले उसकी सरफेस पे लगाया जाता है। उसके बाद जो भी आपको ऑब्जेक्ट बनाना है या जो भी आपको ड्राइंग बनानी है आप उसको ड्रॉ करेंगे। और उसके बाद यहाँ पे क्या होगा, आपको कुछ layers of opaque colours means thick colour जो है वो आपको अप्लाई करने हैं। वहाँ पे कोई ऐसा नहीं होगा कि एक ही लेयर में हो जाएगा, नहीं, उसको डिफरेंट डिफरेंट लेयर्स आपको देनी पड़ेगी, ठीक है ना, एक के बाद दूसरी, फिर दूसरी के बाद तीसरी, ऐसे अप्लाई करना पड़ेगा ताकि वो कलर थोड़ा सा थिक हो जाए, ठीक है। और इसके बाद बेटा क्या है कि सरफेस को पीछे की तरफ से किसी ना किसी पत्थर के साथ रगड़ के उसको स्मूथ किया जाता है और रब किया जाता है। क्यों? ताकि वो जो सामने की पेंटिंग का एरिया है वो बिल्कुल प्लेन हो जाए। लेकिन हमें प्लेन एरिया की जरूरत ही क्या है, क्योंकि बेटा ऑब्वियस सी बात है, अगर हमें वहाँ पे किसी भी एक ब्रश के साथ माइन्यूट डिटेल्स देनी है, ठीक है ना, सिंगल लाइन ब्रश जो है उसके साथ डिटेल्स देनी है, तो ऑब्वियस सी बात है उसके लिए हमें जो सरफेस है पेंटिंग की वो बिल्कुल स्मूथ चाहिए। तो उसके बाद फाइनल जो डिटेल्स है, लाइनिंग वर्क जो है वो उस पर किया जाता है। इसके अलावा बेटे बाद में जो है फाइनली बॉर्डर्स जितने भी हैं पेंटिंग्स के वो सारे के सारे बनाए जाते हैं। बेटा ये हम भी देखेंगे कि पहले भी और आज भी जितनी भी मिनिएचर पेंटिंग्स बनाई जाती हैं तकरीबन उनके बॉर्डर्स जरूर बनाए जाते हैं, ठीक है ना, तो इसको हम ध्यान में रखेंगे। बेटा आगे का जो है इसमें आजकल के जो मॉडर्न टाइम्स के आर्टिस्ट हैं वो क्या है कि MINIATURE PAINTING को एक अलग रूप दे रहे हैं। वॉश टेक्निक में भी करने की कोशिश कर रहे हैं, कुछ ऑयल कलर्स में भी करने की कोशिश कर रहे हैं, एक्रेलिक कलर्स में करते हैं, ठीक है ना। तो डिफरेंट डिफरेंट मीडियम जो है वो आजकल ट्राई कर रहे हैं। तो उसके बाद बेटा देखते हैं कलर्स जो है वो MINIATURE PAINTING के लिए कहाँ से लिए जाते थे या कैसे यूज किए जाते थे। बेटा इनके लिए ना मोस्टली जितने भी कलर्स हैं वो सारे के सारे अदरन कलर्स हैं, मतलब कि डायरेक्ट नेचुरल कोई प्रोडक्ट है या फिर नेचुरल चीजों से ही लिए जाते थे। जैसे कि आजकल इनको हम प्योर पिगमेंट्स बोलते हैं, जैसे कि रेड कलर जो कि लाख से लिया जाता था, जो कि चूड़ियाँ बनाने के लिए भी यूज किया जाता है, ठीक है ना। व्हाइट कलर्स जो है वो व्हाइट खड़िया चूने से भी लिया जाता था, और brown colour from Ramraj, black colour जो अब मोमबत्ती जलाते हैं या कोई भी लैंप जलाते हैं तो नीचे काला काला इकट्ठा हो जाता है, तो उस कलर को as a black colour use किया जाता था।
येलो कलर फ्रॉम प्योड़ी या फिर उसको हल्दी, टर्मरिक भी बोल सकते हैं, वह उसको यूज किया जाता था। Green colour direct from the leaves या फिर डिफरेंट डिफरेंट इसके स्टोन्स भी होते हैं, उन स्टोन्स को चूरा बना के जो था उसको यूज किया जाता था। तो बेटा ये अलग-अलग टेक्निक्स है, दीवार पे काम करने के लिए कोई और टेक्निक है, पेपर पे काम करने के लिए कोई और टेक्निक है, तो डिफरेंट डिफरेंट टेक्निक्स हैं। लेकिन हम यहाँ पे टेम्परा की ही बात करेंगे क्योंकि आपको सिलेबस में सिर्फ टेम्परा की ही बात की जाती है। अभी बेटा हम जो है अपना main introductory Pala school of art जो है उसके बारे में हम पढ़ेंगे। तो पाल स्कूल ऑफ आर्ट सबसे पहले INTRODUCTION करेंगे इसके साथ कि इसको हम ईस्टर्न स्कूल भी बोलते हैं और इसकी लोकेशन बंगाल, बिहार, उड़ीसा की तरफ है, ठीक है ना। वहां पे ये स्कूल का जो काम था, मतलब कि जो पेंटिंग्स इस स्टाइल की होती थी वो वहां पे होती थी। इसके अलावा बेटा टाइम पीरियड जो है इसका 750 एडी से लेके मिडल ऑफ ट्वेल्थ सेंचुरी जो है उस टाइम पीरियड में हम इसको मानते हैं। इसके बाद बेटा इसके मेन सेंटर्स जो हैं, सेंटर्स मीन्स जहां पे ये पेंटिंग्स पाई जाती हैं, इलोरा, अजंता, बहुत सारी बुद्धिस्ट मोनेस्ट्रीज हैं, सोमरूपा है, वहां पे ये पेंटिंग्स पाई जाती हैं। इसके अलावा बेटा हम देखेंगे इसके पैटर्न्स कौन-कौन है। इसके पैटर्न्स मतलब कि किस-किस ने इसके लिए फाइनेंशियल असिस्टेंस दिया है, फाइनेंशियल किसने सपोर्ट किया है। किंग धर्मपाल एंड देवपाल, ये दोनों के दोनों पाल डायनेस्टी को बिलोंग करते हैं, मतलब कि इसीलिए इसका नाम भी पाला स्कूल पड़ गया, ठीक है ना। तो इसको भी हम याद रखेंगे बिल्कुल। सब्जेक्ट मैटर मतलब कि जो incident based on life of Mahatma Buddha के जितनी भी लाइफ है उस लाइफ के ऊपर बेस्ड इंसिडेंट्स बनाए गए हैं इसमें, जातका स्टोरीज वो बनाई गई हैं इसमें, इमेजेस ऑफ बुद्धिस्ट डेइटीज जो हैं वो बनाए गए हैं। एक बेटा याद रखना, पुराने टाइम में ज्यादातर जो पेंटिंग्स थी ना वो मैन्यूस्क्रिप्ट में होती थी, क्योंकि मैन्यूस्क्रिप्ट मतलब कि जो हैंडमेड बनाया जा रहा है ना, उसमें हैंडमेड ही लिखा जाता था और एक साइड पे पेंटिंग बनाई जाती थी। तो आगे हम एग्जांपल देखेंगे इसमें, ठीक है ना, पाल स्कूल में कि कैसे वो, अ, मैन्यूस्क्रिप्ट बनाए जाते थे। तो अभी बेटा इसके कैरेक्टरिस्टिक्स देखेंगे कुछ कि कैसी कैसी चीजें, जैसे कि बेटे मोस्टली सवा चश्म आई फेसेस बनाए गए हैं, ठीक है ना। अभी बेटे सवा चश्म मींस आई का एक प्रपोर्शन है कि कैसे वो प्रपोर्शन दिया गया है। जैसे कि सबसे पहले बेटा हम इस पेंटिंग में देखेंगे कि हमें एक चश्म आई दिखाई दे रही है, है ना। और एक इस बात को भी हम ध्यान में रखेंगे कि आई बहुत ही ज्यादा इलोंगेटेड आई है, है ना। एक सिंपल आई जो बनाई जाती है ऐसी आई नहीं है, एक इलोंगेटेड आईज है जो कि हमारे टेम्पल तक पहुंच रही है। टेम्पल बेटा जो हमारे आई जो है वो एक कॉर्नर पे पहुंच रही है तो उसको हम टेम्पल बोलते हैं, ठीक है ना। दूसरा जो है बेटा इस पेंटिंग में देखो, जैसे कि हमें डेढ़ चश्म आई भी दिखा रही, दिखाई दे रही है यहाँ पे, मतलब कि एक तो पूरी दिखाई दे रही है, एक आधी दिखाई दे रही है, यहाँ पे सवा चश्म भी है, आधी से थोड़ी सी कम दिखाई दे रही है, ठीक है ना। और इस पेंटिंग में हम देखेंगे तकरीबन हमें दोनों की दोनों आईज जो है वो पूरी दिखाई दे रही हैं। तो बेटा इस तरीके से हम देखते जाएंगे कि हमें अलग-अलग चीजें जो हैं वो वहां पे दिखाई देती हैं।
उसके बाद बेटे कर्वी ब्लैक आउटलाइंस, मतलब कि जो पेंटिंग्स हैं उनमें आउटलाइंस जो है वो दिखाई दे रही हैं। जैसे कि बेटा देखो अभी ये जो तीसरी पेंटिंग है इसमें हमें दिखाई दे रहा है कि ब्लैक कलर की आउटलाइन आसपास की गई है फिगर के आसपास। तो इस तरीके की जो ब्लैक आउटलाइंस है वो इसमें की जाती हैं। और तीसरा है बेटे ब्राइट कलर, मतलब कि डल कलर्स नहीं यूज किए गए, इसमें ब्राइट कलर है ना, जैसे कि रेड हो गया, ब्लू हो गया, ऐसे कलर्स यूज किए गए हैं। और सिंपल कंपोजिशन, बिल्कुल सिंपल कंपोजिशन बनाई गई है, ठीक है ना। और ग्रेसफुल फिगर्स, फिगर्स जो है उसको ग्रेसफुल मतलब कि पूरे कर्व्स दिखाए गए हैं। अगर किसी लेडी की फिगर बनाई गई है तो उसमें पूरे कर्व्स, उसकी ब्रेस्ट के कर्व्स है ना, उसकी हिप्स के कर्व, इसकी कमर के कर्व, वो सारा कुछ दिखाया गया है। इसके अलावा बेटा हम एक एग्जाम्पल यहाँ पे देखेंगे। सबसे पहले बेटा यहाँ पे हम देखेंगे अष्ट शरीका प्रजन परमिता, है ना, ये एक पूरे का पूरा इलस्ट्रेशन है, मैन्यूस्क्रिप्ट है, ठीक है ना, जो कि महायान बुद्धिज्म को बिलोंग करता है, क्योंकि बुद्धिज्म के दो पार्ट थे, हीनयान एंड महायान। ये वाला जो टेक्स्ट है, ये जो इलस्ट्रेशन है, ये जो मैन्यूस्क्रिप्ट है, ये महायान बुद्धिज्म को बिलोंग करता है, जो कि 8000 लाइंस में लिखा हुआ है। इसके अलावा बेटा हम देखेंगे कि ये इलेवेंथ सेंचुरी में लिखा गया। एग्जाम्पल नंबर टू भी हमें जो है अष्टश्री का प्रजम परमिता जो है यही चीज हमें दिखाई देती है, और ये ट्वेल्थ सेंचुरी में लिखा गया, ठीक है ना। ये दूसरा है बेटे, ठीक है ना, ये दूसरा इलस्ट्रेशन है। तो बेटा अभी हमारे पास ये देखो एक पेंटिंग हमें दिखाई दे रही है जो कि मंकी विद वज्र ऑन लोटस, ठीक है ना, ये उसी इलस्ट्रेशन से, उसी मैन्यूस्क्रिप्ट से ली गई है, मतलब कि ये पाल स्कूल को बिलोंग करती है। देखो अभी साथ में पेंटिंग भी बनाई गई है और दोनों तरफ लिखा भी गया है, ठीक है ना। ये time period late eleventh century का टाइम पीरियड है, उस वक्त ये बनाई गई। इसके अलावा बेटा हम यहाँ पे ये देखो हमारे पास दिखाई दे रहा है कि ईस्टर्न स्कूल या पाल स्कूल का जो मैन्यूस्क्रिप्ट है, है ना, अष्टरिका प्रजन परमिता जो है उसको बनाया गया है यहाँ पे, उसमें दिखाया गया है कि इसी तरीके से जो पेंटिंग्स थी वो की जाती थी, ठीक है ना। ये उस वक्त का ओरिजिनल जो है वो हमें दिखाया गया है। Early twelfth century West Bengal Bangladesh जो है वहां पे हमें ये मिला है, ठीक है ना। इसके अलावा बेटा हम यहाँ पे देखेंगे कि डिक्लाइन ऑफ पाला स्कूल। बेटे किसी भी चीज का डिक्लाइन होने के पीछे एक दो या ही रीजन होते हैं, ठीक है ना। यहाँ पे सिर्फ एक ही मेन रीजन है, वो क्या है कि थर्टीन सेंचुरी में इसका डिक्लाइन हो गया, क्योंकि हमने देखा था ट्वेल्थ सेंचुरी तक इसका टाइम पीरियड हम मानते हैं, तो थर्टीन सेंचुरी में इसका डिक्लाइन होना शुरू हो गया। क्यों हुआ बेटे? क्योंकि after the destruction of Buddhist monasteries, जितनी भी बुद्धिस्ट मोनेस्ट्रीज थी, थी उनको सभी को डिस्ट्रॉय कर दिया। किसने किया डिस्ट्रॉय? ऑब्वियस सी बात है मुस्लिम इन्वेडर्स, क्योंकि हमारे इंडिया को जितना भी लूटा है वो मुस्लिम इन्वेडर्स ने लूटा है। ब्रिटिशर्स ने तो लूटा ही लूटा है, लेकिन मुस्लिम इन्वेडर्स उससे पहले लूट चुके थे, तो वो बुद्धिस्ट मोनेस्ट्री जो है उन्होंने वो तबाह कर दी, खत्म कर दी, ठीक है ना। तो बेटा अभी हम पढ़ेंगे JAIN SCHOOL OF ART। तो JAIN SCHOOL OF ART के बारे में पढ़ते हैं तो वहां पे INTRODUCTION में देखेंगे कि।
This is also known as western Indian school. इसके अलावा गुजरात, राजस्थान, पार्ट्स ऑफ मालवा इसकी लोकेशन है जहां पे हम इस तरह की पेंटिंग्स मिल सकती हैं। टाइम पीरियड जो है इसका टेंथ से लेके सिक्सटीन सेंचुरी का हम मानते हैं। इसके अलावा बेटा पैटर्न्स जो है वो चालुक्यन डायनेस्टी, जैसे कि उसका हमने देखा था पाल स्कूल का पाल डायनेस्टी, तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि चालुक्यन डायनेस्टी। इसके अलावा बेटा हम सब्जेक्ट मैटर जो है ऑब्वियस सी बात है बेस्ड ऑन जैनिज्म, क्योंकि जैन स्कूल है तो ऑब्वियस सी बात है कि जैनिज्म को लेके बनाया जाएगा। इनके जो तीर्थ तीर्थंकर्स हैं, जो इनके गुरु थे, उनकी पेंटिंग्स बनाई गई हैं, जैसे कि पार्श्वनाथ, नेमीनाथ, ऋषभनाथ, ये सारे के सारे इनके तीर्थंकर्स हैं बेटे। टोटल 24 तीर्थंकर्स हुए हैं, तो उनके ऊपर बेस्ड पेंटिंग्स बनाई गई। नियर अबाउट 20 तीर्थंकर्स जो हैं उनको पेंट किया गया इन मैन्यूस्क्रिप्ट्स, मैन्यूस्क्रिप्ट्स में उनको पेंट किया गया, ठीक है ना। और इनके लिए बेटे जो सरफेस यूज की गई है पेंटिंग के लिए वो पाम लीफ और बाद में पेपर पे भी काम किया गया, लेकिन शुरुआत में पाम लीफ पे ज्यादा काम किया गया। अगर हम इसके करेक्टरिस्टिक्स की बात करें तो स्ट्रॉन्ग डिस्टॉर्शन, मतलब कि किसी भी फिगर को तोड़ मरोड़ के बनाना, ठीक है ना, उसका प्रपोर्शन कहीं ना कहीं चेंज कर देना, प्रपोर्शन को गलत कर देना, कहीं तो आर्म बहुत ज्यादा लंबी जा रही है, कहीं उसकी जो फीट है वो लंबे जा रहे हैं, है ना, कहीं उसके जो नोज है वो बहुत ज्यादा तीखी जा रही है, है ना, तो आईज जो है वो बहुत ज्यादा फिगर के बाहर जा रही हैं। तो ये क्या है, ये डिस्टॉर्शन है, क्योंकि एक्चुअल में तो किसी बंदे के ऐसे नहीं ना होता कि आईज उसके फेस से बाहर जा रही हैं या फिर उसकी एक बाजू बहुत ज्यादा लंबी जा रही है, है ना, तो ऐसा नहीं होता। लेकिन यहाँ पे जो है वो स्ट्रॉन्ग डिस्टॉर्शन दिखाया गया है। इनलार्ज्ड आईज, जैसे हमने पहले उस पेंटिंग में भी देखा था कि आईज जो है वो टेम्पल तक पहुंचती हैं, ब्रेस्ट और हिप्स जो है उनको भी उभार कर बनाया गया है, मतलब कि पूरी गोलाई दी गई है। इसके अलावा बेटा यहाँ पे जो फिजिकल ट्रेट्स हैं उनका बहुत ध्यान रखा गया है। फिगर्स बिल्कुल फ्लैट बनाई गई हैं, सिंगल कलर में बनाई गई हैं। एंगुलरिटी ऑफ फीचर्स, फीचर्स मतलब कि रिदमिक है, उनमें रिदम दिखाई देता है, ऐसा नहीं है कि ऐसा लग रहा है कि नाक टूटा हुआ है या कुछ टूटा हुआ है, नहीं, उन फीचर्स जो है वो रिदमिक दिखाई दे रहे हैं। इसके अलावा बेटा हम देखेंगे कि extended out eyes, eyes face के भी बाहर जा रही हैं, ठीक है ना। Art of primitive vitality means primitive art जो है, फोक आर्ट जो है, उसका यहाँ पे हमें बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंस जो है वो दिखाई दे रहा है। इसके अलावा बेटा हम देखेंगे कि विगरस लाइंस, लाइंस जो है वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग और बोल्ड तरीके से यूज की गई हैं। फोर्सफुल कलर्स मतलब के बहुत ही ब्राइट कलर जो है वो यूज किए गए हैं, ठीक है ना। इस बात को हम बिल्कुल ध्यान से रखेंगे बेटा। अगर आपको क्वेश्चन आ जाता है कि characteristics of Jain school of art, तो आप इनको डायरेक्ट लिख दोगे तो आपको नंबर लेने से कोई नहीं रोक सकता। उसके बाद बेटा हम इसकी एग्जाम्पल पढ़ेंगे, तो आप याद रखना कि JAIN SCHOOL OF ART में हम एग्जाम्पल पढ़ते हैं कल्प सूत्रा की। तो फर्स्ट है बेटे कल्प सूत्रा, जो कि एक बुक ऑफ फेबल्स भी इसको बोला जाता है, है ना। इसमें ज्यादातर जो है वो जैन्स इंक्लूडिंग महावीर, क्योंकि महावीर भी उनके एक तरह के गुरु हैं, ठीक है ना।
उनकी भी बायोग्राफीज जो है वो लिखी गई हैं। इसके अलावा बेटा हम मीडियम देखेंगे, opaque colours on paper, paper के ऊपर ओपेक कलर्स जो है वो यूज किए गए हैं। इसके अलावा बेटा हम एग्जाम्पल नंबर टू देखेंगे, द कल्प सूत्रा कथा। ये एक टीचर की स्टोरी है जिसका नाम था कालका, ठीक है ना, उसकी स्टोरी के बारे में इसमें बताया गया है। ये बेटा सारी की सारी इलस्ट्रेशंस और मैन्यूस्क्रिप्ट ही है, मैं बार-बार बोल रहा हूँ, these are manuscripts not a single painting. ये एक सिंगल पेंटिंग नहीं है, ये मैन्यूस्क्रिप्ट है। तो मीडियम इसका भी बेटे हम देखेंगे कि ओपेक कलर ही है पेपर के ऊपर। बेटा ये हमारे पास एक पेंटिंग दिखाई दे रही है हमें, मतलब देखो भी मैन्यूस्क्रिप्ट है ये, एक तरफ पेंटिंग बनाई गई है, एक तरफ जो है वो लिखा हुआ है, इसी के बारे में लिखा हुआ है। ये पेंटिंग जो है हमारे इसमें कल्प सूत्रा मैन्यूस्क्रिप्ट से ली गई है, इसको हम बोलते हैं Bharat of Mahavira, birth of Mahavira, जो कि वेस्टर्न इंडियन JAIN SCHOOL के साथ बिलोंग करती है और इसका टाइम पीरियड हम मानते हैं फिफ्टीन से लेके अर्ली सिक्सटीन सेंचुरी का, ठीक है ना। और बेटा एक और है हमारे पास, women of royal household celebrating the sixth night after the birth of Mahavira, ठीक है ना। इसके बारे में भी कल्प सूत्रा मैन्यूस्क्रिप्ट में ही दिया गया है। मैं बार-बार बोल रहा हूं ये सभी के सभी मैन्यूस्क्रिप्ट है, नॉट अ सिंगल पेंटिंग, ठीक है ना, जो कि इसका भी हम टाइम पीरियड यही मानते हैं और ओपेक वाटर कलर के ही बनाया गया है पेपर के ऊपर। तो SCHOOLS OF CENTRAL INDIA हम देखते हैं बेटा। तो INTRODUCTION में हम देखेंगे सबसे पहले location, Malwa region of Madhya Pradesh, इसको हम मंडू भी बोलते हैं, ठीक है ना। टाइम पीरियड इसका इलेवन से लेके ट्वेल्व सेंचुरी का टाइम पीरियड हम मानते हैं। और इसके अलावा बेटा इसके patrons Khalji dynasty and Sultan Baz Bahadur को इसके पैटर्न्स माना जाता है, जिसने इनको फाइनेंशियल असिस्टेंस दी काम करने के लिए आर्टिस्टों को। और इस पे बहुत सारे अलग-अलग स्कूल्स का इन्फ्लुएंस है, जैसे कि Jain manuscripts of Gujarat, Muslim elements of Jaunpur, Rajput art of northern and Deccan style of south, Persian influence भी इसके ऊपर दिखाई देता है। तो साथ में हम बेटा देखेंगे subject matter, Ragmala series, Laur Chanda, Chaur Panchshikha series, secular and romantic themes, ये सब्जेक्ट मैटर, सब्जेक्ट मैटर मतलब कि किस विषय पे वो पेंटिंग्स बनाई गई हैं, ठीक है ना। तो इस तरीके से वो बनाया गया है बेटा। तो इसमें हम कैरेक्टरिस्टिक्स देखेंगे, लार्ज प्रोजेक्ट आउट आईज, जो हमने पहले भी बात की है कि आईज जो है वो फेस से बाहर जा रही है। इसके अलावा बेटा हम देखेंगे एंगुलर फेसेस मींस रिदमिक जो है उनके फीचर्स जो है वो बनाए गए हैं। इसके अलावा बेटा men and women of moderate height, मतलब जहां ही वो ज्यादा बहुत ज्यादा लंबे दिखाए गए हैं, ना ही बहुत ज्यादा छोटे दिखाए गए हैं। प्लेंटी ऑफ मोटिव्स, जो फोक आर्ट के मोटिव्स हैं उनको एज ए सिंबल इसमें यूज किया गया है। और बेटा हम यहाँ पे दो मेन एग्जांपल्स देखेंगे हमारी, Kalpasutra illustration of Mandu and Nimitnama book of delicacies, ये भी हमारे जो है मैन्यूस्क्रिप्ट ही हैं, इसको बिल्कुल याद रखना। मैन्यूस्क्रिप्ट होता है जो हैंड रिटन हो, पेंटिंग भी और साथ में लिखा हुआ भी। और उसके बाद इलस्ट्रेशन क्या बोलते हैं, एक तरफ तो पेंटिंग बनाई गई है, दूसरी तरफ उसी के बारे में लिखा गया है। तो बिल्कुल ये चीज आपको ध्यान में रखना है, ठीक है ना।
और बेटा मेन सेंटर्स सिक्सटीन सेंचुरी के अगर हम मानते हैं मालवा रीजन में, तो वो है धार, उज्जैन, नरसिंहपुर, नरसिंहगढ़, तो इनको हम मेन सेंटर्स मानते हैं। इसके अलावा हम सब्जेक्ट मैटर देखेंगे, रागमाला, रामायणा, भगवत पुराण और बहुत सारी जो लव स्टोरीज हैं जो रिनोन्ड हैं, है ना, उनके बारे में जो है वो पेंटिंग्स बनाई गई हैं। इसके अलावा बेटा हम इसके फीचर्स देखेंगे, जैसे कि depiction of theme in small areas and compartment, छोटे-छोटे पार्ट्स में डिवाइड की गई हैं। अभी इसका एग्जांपल भी हम देखेंगे आगे, ठीक है ना। एक्सीलेंट एग्जीक्यूशन दी गई है, मतलब कि उसको देख के लगता है कि पेंटिंग को कि हाँ इसके बारे में बनाई गई है। उसके बाद ब्राइट कलर यूसेज की गई है, ब्लेंड ऑफ फोक एलिमेंट्स इसमें यूज किए गए हैं। एग्जाम्पल्स देखते हैं अभी। देखो, Krishna stealing butter and other Krishna Leela scenes, जो कि 16 एडी में बनाए गए, ठीक है ना, और मालवा में बनाए गए। राम एंड गोल्डन डीर मरिच इन 1634 से लेके 1640 एडी का इसका टाइम पीरियड मानते हैं, वो भी जो है वो मालवा रीजन का ही बताया गया है। अभी पेंटिंग्स देखते हैं, तो जैसे कि इनकी कोटसी बेटा आप याद रखना, national museum new Delhi. Courtesy means कहाँ पे अब ये प्रिजर्व की गई है, कहाँ पे अब ये पड़ी हैं, ठीक है ना। तो आपके सिलेबस में ज्यादातर सारी की सारी paintings national museum new Delhi में ही पड़ी है, तो ये आपको याद रखना है। उसके बाद बेटा हम देखेंगे, ये देखो अभी छोटे-छोटे जो पेंटिंग्स है, मतलब कि कंपार्टमेंट्स में डिवाइड किया हुआ है, स्मॉल स्मॉल एरियाज में डिवाइड किया गया है, डिफरेंट डिफरेंट सेक्शन में डिवाइड किया गया है, उसमें दिखाया जा रहा है, है ना। एग्जीक्यूशन की गई है, हर एक चीज को दिखाया गया है कि कैसे वो काम कर रहे हैं, कैसे क्या चोरी कर रहे हैं, एक तरह फिर उसको पकड़ लिया जाता है, है ना। ये सारी की सारी चीज दिखाई गई है इसमें। Krishna stealing butter and other Krishna Leela scene जो है इसमें दिखाए गए हैं। तो इसका टाइम पीरियड बेटा हम 1680 एडी मानते हैं, तो इसको बिल्कुल याद रखना। साथ में एक और पेंटिंग हमको दिखाई गई है, that is Ram and golden deer, that is Mrich Malwa. ये भी उसी रीजन का बनाया गया है। ये उस वक्त का टाइम पीरियड हमें दिखाई दे रहा है जब मतलब के राम जी को वनवास हुआ था, ठीक है ना, और रावण जो है वो सीता मैया को लेके जाता है, तो उससे पहले का ये सीन जो है हमें वहां पे दिखाई दिया गया है। मतलब कि देखो सारे के सारे ब्राइट कलर यूसेज की गई है, है ना। हम दोनों पेंटिंग्स में देख रहे हैं कि हमें ब्राइट कलर यूसेज जो है वो मिल रही है, और साथ में छोटे-छोटे कंपार्टमेंट्स में पूरी की पूरी पेंटिंग को डिवाइड किया गया है। तो बेटा ये जो था हमारा, इसके साथ एक डिक्लाइन ऑफ सेंट्रल स्कूल। कैसे डिक्लाइन हुआ बेटे, मैंने पहले भी बताया था कि डिक्लाइन का एक या दो रीजन ही होते हैं, जैसे कि एंट्री ऑफ मुस्लिम इन्वेडर्स, तो उन्होंने ये सारा कुछ तबाह कर दिया। जो आर्टिस्ट थे अभी वो तो खाने पीने की तलाश में तो जाएंगी ना, तो ऑब्वियस सी बात है उन्होंने मेवाड़ और राजस्थान में अपनी जगह ले ली, वहां पे शरण ले ली, वहां पे काम करना शुरू कर दिया। तो ये जो सेंट्रल स्कूल है बेटे, ये एक तरह से फाउंडेशन हेड बन गया जो बाद की मिनिएचर पेंटिंग्स मिनिएचर स्कूल्स जितने भी बने हैं, राजस्थानी, पहाड़ी, डेक्कन, ये सारे के सारे उनका एक मेन सेंटर बन गया। तो हम इसको बिल्कुल याद रखेंगे और नेक्स्ट वीडियोस जो है हमारी उनमें हम पूरी तरीके से राजस्थानी, पहाड़ी, डेक्कन, मुगल, है ना, वो सारे के सारे आते रहेंगे, टाइम टू टाइम आपके पास पहुंचते।
गाइज अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलिएगा। Thank you very much.